Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं फिर हाजिर हो गई हूँ आपके लिए बहुत सारी kitchen tips लेकर। आज की हमारी टिप्स ना बहुत ही ज़्यादा खास होने वाली हैं, तो वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा। वीडियो अगर आपको ज़रा भी अच्छी लगे तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो यहाँ पर मेरी जो फर्स्ट टॉवल है वो है हमारी जो वॉश बेसिन के पास हैंड टॉवल टंगी रहती है ना, उसको लेकर वो बहुत ज़्यादा चिकनी हो जाती है और गंदी हो जाती है। तो उसको साफ़ करने के लिए बहुत सिंपल सिंपल सी आपके साथ ट्रिक शेयर करूँगी। तो अगर आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ अपने फैमिली फ्रेंड्स में भी ज़रूर शेयर कीजिएगा, क्योंकि ये वाली जो प्रॉब्लम है ना ये हर घर में हर लेडी को होती है। क्योंकि ये जो टॉवल्स होती हैं बहुत ज़्यादा गंदी हो जाती हैं, क्योंकि बच्चे खाना खाने के बाद भी हाथ पोंछते हैं और मतलब कहीं से भी आए हैं हल्के फुल्के हाथ धोए और फिर मतलब उन्हें पोंछ लिया और फिर उस पर वो बहुत ज़्यादा गंदी चिकनाई जम जाती है, जिससे कि उसे साफ़ करना इम्पॉसिबल हो जाता है। तो इसको साफ़ करने के लिए मैंने यहाँ पर फेस वॉश लिया है जो कि ऑलमोस्ट ख़त्म हो चुका था, लेकिन ख़त्म होने के बाद भी आप कभी चेक कीजिएगा अपने फेस वॉश को फेंकने से पहले एक बार कट करके, उसके अंदर ना बहुत सारा फेस वॉश जो है वो लगा रहता है। तो उसको फेंकने के बाद मैं तो नहीं कभी ऐसे फेंकती बिना यूज़ किए हुए, तो मैंने यहाँ पर उसको सिर्फ आधा कट किया है और आधे पोर्शन में से ही बहुत सारा जो फेस वॉश है वो निकल आता है, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा अंदर वो थिक हो जाता है। और उसके बाद आप इसमें डाल लीजिए कोई भी टूथपेस्ट, कोई भी टूथपेस्ट डाल लीजिए। और यहाँ पर मैंने जो टूथपेस्ट है ना, ये भी जो हमारा ऑलमोस्ट ख़त्म हो गया था, उसके बाद इसमें थोड़ा सा पानी भर के उसे शेक कर लिया है, उसमें से ये टूथपेस्ट निकाल दिया है। तो उसके बाद आप इस टॉवल को ना कुछ मिनट्स के लिए, करीबन पंद्रह बीस मिनट के लिए डिप करके छोड़ दीजिए। और छोड़ने के बाद आप इसे हल्के हाथ से रब करके जब धोएंगे ना तो आप देखेंगे इसकी पूरी जितनी भी गंदगी थी वो साफ़ हो चुकी है, और कितनी भी चिकनी हो गई हो या फिर गंदी हो गई हो वो सब साफ़ हो जाती है। तो मैं आपको अब इसे साफ़ पानी से धोकर दिखाती हूँ। और ये जो पानी है ना इसे फेंकिएगा मत, इसे आप अपनी वॉशिंग मशीन में जो भी कपड़े धुल रहे हैं उसमें डाल दीजिए, तो ये उसमें भी अच्छा रिजल्ट देगी। तो यहाँ पर देखिए हमने टॉवल को धो लिया और बहुत ईजिली बहुत अच्छे से हमारी जो टॉवल है वो सारी साफ़ हो गई है। तो ये छोटी सी टिप है, आई होप आपको ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए इसी के साथ बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। तो मेरी जो नेक्स्ट टिप है वो है किचन के जो छोटे बड़े काम होते हैं ना उनको लेकर। कई बार हमारे पास ना टाइम बहुत कम होता है और हमें ढेर सारे काम एक साथ करने होते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक जो कढ़ाई है उसमें बना रही हूँ मैं सूजी का हलवा, और साथ ही साथ उसके साथ मैं दूध गर्म कर रही हूँ जो कि मुझे पनीर के लिए करना है। तो जब हम एक साथ हमें दो दो तीन तीन काम करने होते हैं ना, तो आप कुछ ऐसे टिप्स और ट्रिक्स लगाइए जिससे कि हमारे दोनों काम बहुत अच्छे से हो जाएं और हम उन्हें ईजिली मैनेज कर पाएँ। तो यहाँ पर और एक चीज़ का और ध्यान रखना है कि हमारे काम भी हो जाए और हमारे लिए कुछ काम कम हो, बढ़े नहीं। तो जैसे आप हलवा बना रहे हैं तो जैसे आप सूजी को भूंज रहे हैं तो पहले सूखी सूजी को भून लीजिए, उसके बाद उसमें घी डालिए। तो आप देख सकते हैं पहले मैंने सूजी को ड्राई फॉर्म में भून भून लिया था, उसके बाद घी डालकर थोड़ी सी देरी बस किया, उसके बाद मैंने इसमें दूध डाल दिया। मैं दूध का हलवा बना रही हूँ जो कि छोटे छोटे बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा हेल्दी होता है। अगर आपके बच्चे मतलब हलवा पसंद करते हैं तो उसे दूध का हलवा दीजिए, जिससे कि वो उनकी हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छा होगा और खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। और ये जो हलवा होता है ना, रखने के बाद भी ड्राई फॉर्म में नहीं रहता है। और साथ ही साथ मैं पनीर भी बना रही हूँ। अच्छा, जब हम हलवा को बनाने पे आ जाते हैं ना, बिल्कुल पक जाता है, तो आप देखते होंगे बहुत ज़्यादा छटकता है हलवा, पूरे किचन में मतलब पूरी गैस वगैरह सब कुछ बहुत ज़्यादा गंदा हो जाता है।
तो उसके लिए भी आपके साथ टिप्स शेयर करूँगी। तो यहाँ मैं साथ ही साथ पनीर को भी बनाती जा रही हूँ। उसके लिए मैंने यहाँ पर डाला है विनेगर और साथ ही साथ इसमें जैसे ही विनेगर डालते हैं ना, तुरंत आप इसमें थोड़ी सी फिटकरी को पीस कर डाल दीजिए। इससे क्या होगा कि पनीर की ना क्वांटिटी बहुत अच्छी निकलेगी और क्वालिटी भी बहुत अच्छी निकलेगी। कि जैसे हमारी ये गाय का दूध है और गाय का दूध का पनीर ना थोड़ा थोड़ा पीला हो जाता है, लेकिन अगर आप उसमें थोड़ी सी फिटकरी डाल देंगे ना तो एकदम ट्रांस, एकदम वाइट मतलब जो होता है पनीर, ऐसा पनीर बनकर तैयार होगा। और साथ ही साथ देखिए आप, मैंने ना हलवे को भी प्लेट से ढक दिया है। प्लेट से ढकने से क्या होता है, जो भी हलवा छटकता है ना वो पूरी गैस पर, आप देख सकते हैं प्लेट पे पूरी पे छटक गया है, लेकिन गैस पर एक भी मतलब छिट्टा नहीं गया है, क्योंकि अगर हम इसे ऐसे ही छोड़ देते ना तो गैस पे पूरी पे छटक जाता। और देखिए हलवा भी हमारा बन गया। तो एक साथ हमारे दो दो काम ख़त्म हो चुके हैं, पनीर भी बन गया और हलवा भी बन गया। तो देख लीजिए आप पनीर कितना अच्छा निकला है, काफ़ी ज़्यादा क्वांटिटी में निकला है और काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट निकला और एकदम वाइट निकला है। तो ये छोटी छोटी सी टिप्स हैं। अब इन्हें पानी में डिप करके आप आठ से दस दिन के लिए भी फ्रिज में स्टोर कर देंगे ना, बीच में बस आप इसका एक दिन पानी चेंज कर दीजिए तो भी आपका पनीर बहुत अच्छे से बना रहेगा। तो मेरी जो सेकंड टिप है वो इस तरह की जो बॉटल्स होती हैं उनमें से अगर पानी लीक हो रहा है तो आप उस पर इस तरह की एक रबर बैंड चढ़ा दीजिए, जिससे कि आपका पानी बिल्कुल भी लीक नहीं होगा। और मेरी जो नेक्स्ट टिप है वो है पुरानी कोई भी आप टी शर्ट ले लीजिए और उस टी शर्ट की ना स्लीव्स अलग कर लीजिए। अगर बड़ी स्लीव्स हैं तो बड़ी अलग कर लीजिए, छोटी हैं तो छोटी अलग कर लीजिए। उसके बाद आपने क्या करना है, दो लेनी है सेफ्टी पिन। अभी ये मैं आपको एक सेफ्टी पिन यूज़ करके दिखा रही हूँ यहाँ पर और आगे भी बताऊँगी। उसमें एक मैंने कंगन लगा लिया है टी शर्ट में और सेफ्टी पिन की मदद से आप इसको ना इस तरीके से सेट कर दीजिए। जैसे आप इसे सेफ्टी पिन की मदद से सेट करेंगे ना, अगर आप चाहते हैं इसे मतलब सिलना तो आप सिल भी सकते हैं, लेकिन मैंने सिला इसलिए नहीं है कि जब भी मुझे धोना होगा तो मैं सेफ्टी पिन को निकाल दूंगी और ईजिली मैं इसे धो लूँगी। और अगर आप इसे परमानेंट हैंग कर देंगे ना तो आपको हाथ से ही धोनी पड़ेगी, क्योंकि बैंगल अगर हमने लगा दिया है, इसमें हमने मेटल का बैंगल लगाया है, तो अगर हम इसे मशीन में धोएंगे तो हमें प्रॉब्लम होगी। तो यहाँ पर हमारी ये छोटी सी हैंड टॉवल बनकर तैयार हो गई। इसे आप अपने किचन में टांग लीजिए या अपने वॉश बेसिन पर टांग लीजिए। तो ये बहुत अच्छे से काम करती है, क्योंकि जो टी शर्ट का कपड़ा होता है ना वो हाथ वगैरह पोंछने के लिए या फिर कुछ भी डस्टिंग वगैरह करने के लिए बहुत अच्छा होता है। अच्छा, जो हमने स्लीव्स निकाली थी उनको भी नहीं फेंकना है, तो हमने उन स्लीव्स को यहाँ पर इस तरीके से फोल्ड कर लिया है। जैसे मैं कर रही हूँ वैसे ही आप इसे फोल्ड कर लीजिए। उसके बाद आप इसे सुई धागे की मदद से आगे से बंद कर दीजिए, जैसे मैं कर रही हूँ। इससे ना हम अपने किचन के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी चीज़ बनाने वाले हैं, क्योंकि उससे ना सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम हम हाउसवाइफ्स को होती है। जो भी किचन में काम कर रहा है उसके लिए तो ये जो चीज़ है ना ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो यहाँ पर हमने इसको इस तरीके से बंद कर लिया है। कच्चे टाँके लगा दीजिए, कोई ज़्यादा मतलब ऐसा नहीं है कि आपको बहुत ज़्यादा मजबूती से करना है, इस पर हमें कोई लोड नहीं डालना है। हमने बस देखिए इस तरीके से इसको कर लेना है। अगर आप चाहे तो सीधा कर लीजिए। सीधा करने से ना क्या हो रहा था कि ये थोड़ा बहुत ज़्यादा छोटा हो रहा था, तो मैंने यहाँ पर इसको ऐसे ही छोड़ दिया है, जिससे कि देखिए, मैंने यहाँ पर एक सीधा कर दिया और एक मैंने ऐसे ही बनाया। इससे क्या होगा कि जब भी हम कोई गर्म चीज़ वगैरह उठाते हैं ना तो हमारे हाथ बहुत ज़्यादा जलते हैं। तो यहाँ पर आप इस तरीके से इसे पकड़ेंगे तो आपके हाथ बिल्कुल भी नहीं जलेंगे। तो यहाँ पर मैंने बताया तीन लेयर आपको जिस तरफ हमारा बर्तन है उधर रखना है और सिंगल लेयर हमने बाहर की साइड रखी है। तो आई होप आपको ये टिप भी पसंद आएगी। अगली जो मेरी टिप है वो है जो मसूर की दाल होती है उसको लेकर, और क्योंकि आपको पता ही होगा मसूर की दाल हमारी हेल्थ और स्किन दोनों के लिए बहुत अच्छी होती है, साथ ही साथ जो चावल होते हैं वो। तो यहाँ पर मैंने दोनों चीज़ों को पीस कर इस तरह से पाउडर बनाकर बराबर बराबर मात्रा में डब्बे में भर के रख रखा है। इसका मैं यूज़ क्या करती हूँ, मैं अपनी डेली लाइफ में इसका यूज़ करती हूँ। तो आपने क्या करना है, जितनी भी आपकी ज़रूरत है आप इसमें थोड़ा सा निकाल लीजिए और उसमें आप डाल लीजिए थोड़ा सा कच्चा दूध। कच्चा दूध डालने के बाद आप इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अगर आपको कच्चा दूध नहीं सूट करता है तो आप इसमें गुलाब जल डाल सकते हैं या फिर नॉर्मल वाटर भी डाल सकते हैं। उसके बाद आप इसे अपने फेस पर, बॉडी पर पूरी पे लगाकर स्क्रब कीजिए हल्का सा। तो अगर आपके फेस पर, बॉडी पर कहीं भी, भी टैन हो गई है या फिर डेड स्किन हो रही है या फिर बहुत ज़्यादा स्किन ख़राब हो रही है तो बहुत अच्छे से अच्छी एकदम सॉफ्ट एंड शाइनी हो जाएगी। तो मेरी जो नेक्स्ट टिप है उसके लिए मैंने यहाँ पर जो सेवलॉन साबुन होता है या फिर कोई भी डेटॉल साबुन होता है उसको आप ले लीजिए और उसको क्रश कर लीजिए। उसमें थोड़ी सी डेटॉल डाल लीजिए, साथ ही साथ इसमें डाल लीजिए आप थोड़ा सा टूथपेस्ट। अब इन सारी चीज़ों को ना मिक्स कर लीजिए, आपस में मिला लीजिए और एक छोटी सी बॉल बना लीजिए। तो इस तरह से अगर आपके ज़्यादा ज़रूरत है तो आप ज़्यादा भी बना सकते हैं, लेकिन मुझे नहीं है तो इसीलिए मैंने देखिए इस आपको एक बनाकर बताई है। उसके बाद आप कोई भी पॉलीथीन ले लीजिए, पॉलीथीन के अंदर इसको इस तरीके से बांध लीजिए। बांधने के लिए आप धागा या फिर मैंने तो उसी पॉलीथीन से बांध लिया। उसके बाद इसमें आप छोटे-छोटे से होल्स कर लीजिए। इन होल्स में ना से क्या होगा कि आपके घर में जो भी फ्लश टैंक है आप उसमें इसको डाल दीजिए, जिससे आप जब भी फ्लश करेंगे आपकी टॉयलेट बहुत ईजिली क्लीन हो जाएगी। मेरे घर में फ्लश टॉयलेट नहीं है, इसीलिए मैंने आपको एक बनाकर दिखाया है, मैं डालकर नहीं दिखा सकती हूँ। लेकिन जिसके घर में भी होता है ना तो उसको ये बहुत ज़्यादा फ़ायदा करेगा, जिससे क्या होगा कि आपको डेली डेली टॉयलेट क्लीन नहीं करना पड़ेगा, आपको हाथ गंदे नहीं करने पड़ेंगे, क्योंकि इससे ना जब भी आप फ्लश करेंगे तो आपकी जो फ्लैट टॉयलेट है उसकी सारी गंदगी भी फ्लश हो जाएगी, साथ ही साथ एक बहुत अच्छी खुशबू भी आती रहेगी। तो आई होप आपको मेरे सारे आइडियाज़ पसंद आए होंगे।